ghaziabad में घर में शॉर्ट सर्किट से भयंकर आग लगी है। तो ये बड़ी खबर ghaziabad से, जहां आग लगने से तीन मासूम बच्चे झुलस गए। तीनों गंभीर हालत में दिल्ली के अस्पताल में भर्ती हैं। इलाज के दौरान एक बच्चे की मौत हो गई, दो मासूम बच्चों की हालत नाजुक बताई जा रही है। पुलिस और बिजली विभाग जांच पड़ताल में जुटा हुआ है। मसूरी थाना एरिया के नाहल का ये पूरा मामला, तो जहां दो मासूम बच्चों की हालत नाजुक बताई जा रही है, उनका अस्पताल में इलाज चल रहा है। पुलिस और बिजली विभाग जांच पड़ताल में जुटा हुआ है। तो ये बड़ी खबर ghaziabad से, जहां एक घर में शॉर्ट सर्किट से भयंकर आग लग गई। आग लगने से तीन छोटे-छोटे बच्चे जो थे वो झुलस गए हैं, बुरी तरह से झुलस गए और जिसके बाद इलाज के दौरान एक बच्चे की दुखद मौत हुई है। दो बच्चे गंभीर रूप से घायल हैं, उनका अस्पताल में इलाज चल रहा है। पुलिस और बिजली विभाग जांच पड़ताल में जुटी हुई है। और इसी खबर पर और भी ज्यादा जानकारी के साथ ghaziabad से हमारे सहयोगी अरुण हमारे साथ लाइव जुड़े हुए हैं। अरुण, जिस तरह की ये तस्वीरें सामने आई हैं काफी भयावह है और आग में झुलस जाने की वजह से एक मासूम बच्चे की मौत भी हो गई है, दो बच्चे अन्य घायल हुए हैं इस शॉर्ट सर्किट से आग लगने की वजह से। इस वक्त जो बच्चे घायल हैं उनकी क्या कुछ हेल्थ अपडेट?
देखिए गरिमा, कल ये ghaziabad के मसूरी थाना क्षेत्र के जो नाहल गांव है वहां पर एक घर में दुखद हादसा होता है और जो घर में आग लगती है उसका कारण शॉर्ट सर्किट बताया जाता है और उसमें तीन बच्चे झुलस जाते हैं, जिसमें एक बच्चे की आज जो फैजान है उसकी मौत हो गई है और जो दो अन्य बच्चे हैं उनकी हालत भी नाजुक बनी हुई है। गरिमा, सबसे बड़ी बात इसमें ये निकल कर सामने आई है क्योंकि जिस समय ये हादसा हुआ उस समय इसकी जो मम्मी है, जो इन तीनों बच्चों की मम्मी और पापा, वो भी घर पर मौजूद नहीं थे क्योंकि इसकी मम्मी के भी चोट लगी हुई है और वो भी दिल्ली के एक हॉस्पिटल में इलाज चल रहा है उनका। तो उन्हीं के साथ जो उसकी माता है मम्मी, वो हॉस्पिटल में एडमिट हैं और हॉस्पिटल के साथ ही जो इनके पापा हैं वो भी उनकी देखरेख के लिए अस्पताल में ही दिल्ली मौजूद हैं। तो ऐसे में घर पर जो ये अकेले बच्चे थे दोनों और दूसरे मकान में इनके दादा दादी सो रहे थे, तो जिस तरह से सुबह साढ़े पाँच बजे की घटना है और शॉर्ट सर्किट से आग लग जाती है और क्योंकि स्वाभाविक है कि उस समय जो पाँच साढ़े पाँच बजे का टाइम होता है तो बच्चों का सोने का होता है, तो नींद की वजह से ये नहीं उठ पाते हैं और ये दर्दनाक हादसा होता है जिसमें एक जो ग्यारह वर्षीय युवक बच्चा है फैजान, उसकी यहाँ पर दर्दनाक मौत हो जाती है। गरिमा,
जिस तरह से आपने तमाम बातों का जिक्र किया, फॉल्ट्स को लेकर के जांच पड़ताल भी चल रही होगी बिजली विभाग की तरफ से, पुलिसकर्मियों की वजह से, उनकी क्या कुछ स्टेटमेंट सामने आए हैं अभी तक?
देखिए, अभी पुलिस जो है सबसे पहले प्राथमिकता होती है कि जो घायल बच्चे हैं उनको इलाज के लिए भेजा जाए और जो ghaziabad से इनको दिल्ली रेफर कर दिया, फिलहाल उनका इलाज चल रहा है। पुलिस के पास अभी कोई लिखित में ऐसी कोई शिकायत नहीं मिली है। वहीं बिजली विभाग जो है वो भी अभी इसमें कुछ भी बताने से बच रहा है, क्योंकि अधिकतर क्या होता है कि जो घरों में जो वायरिंग का काम कराया जाता है तो उसमें कहीं ना कहीं घर वालों की भी लापरवाही होती है कि उसमें अर्थिंग ना डलवाना या फिर जो लोकल क्वालिटी के तार हैं उनको लगवा लेना। तो ये अपने आप में जो मतलब लोगों को भी एक मैं अपील करूंगा कि कहीं पर भी अपने मकान बनाएं या मकान में जो काम कराएं बिजली का, तो उसमें तार जो है आईएसआई मार्का ही लगाएं और ओरिजिनल तार ही लगाएं, क्योंकि जो लोकल तार है उनका जो चिपकने का और गर्म होकर शॉर्ट सर्किट होने का खतरा होता है, जिसके चलते ऐसी घटनाएं सामने आती हैं। तो अभी बिजली विभाग तो कुछ खुलकर जवाब नहीं दे रहा है। वहीं पुलिस का जो वही कहना है कि कोई लिखित में शिकायत आती है तो उस पर हम जांच कर कार्रवाई करेंगे। लेकिन जो इस घर में एक क्षति हुई है, फिलहाल एक बच्चे की मौत हो चुकी है और दो बच्चे अपनी जिंदगी और मौत से जूझ रहे हैं।
हम्म।
गरिमा।